आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत है प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं संयुक्ता बनर्जी। पहले मुख्य समाचार। विधानसभा का बजट सत्र आज से राज्य सरकार की लेखानुदान में सभी वर्गों को साधने की होगी कोशिश। भाजपा का आरोप, कांग्रेस सरकार के दो महीने के कार्यकाल में ही राज्य की विकास की रफ्तार धीमी हुई। सीआरपीएफ ने लोगों से पुलवामा आतंकवादी हमले को लेकर सोशल मीडिया में चल रही फर्जी तस्वीरें और पोस्ट को साझा नहीं करने का आग्रह किया और हिसार में खेली जा रही नौवीं हॉकी इंडिया सीनियर राष्ट्रीय महिला प्रतियोगिता में प्रदेश की टीम फाइनल में पहुँची। अब समाचार विस्तार से। पंद्रहवीं विधानसभा का बजट सत्र आज से शुरू हो रहा है। 21 फरवरी तक चलने वाले इस चार दिवसीय सत्र में कुल तीन बैठकें होंगी। 19 फरवरी मंगलवार को शासकीय अवकाश होने के कारण सोमवार, बुधवार और गुरुवार को बैठकें आयोजित की जाएँगी। विधानसभा अध्यक्ष एनपी प्रजापति ने कल विधानसभा में की जा रही तैयारियों का जायजा लिया। इस अवसर पर उन्होंने बताया कि सत्र के मद्देनजर अब तक विधानसभा सचिवालय में करीब सात सौ सत्ताईस प्रश्नों की सूचनाएँ प्राप्त हुई हैं। ध्यानाकर्षण की एक सौ सड़सठ, स्थगन की आठ, शून्यकाल की चौसठ और तीन अन्य याचिकाएँ प्राप्त हुई हैं। सत्र के दौरान करीब नवासी हजार करोड़ रुपए का लेखानुदान पेश किया जाएगा। वित्त मंत्री तरुण भनोट अगले वित्त वर्ष के शुरुआती चार महीनों का खर्च चलाने के लिए ये लेखानुदान पेश करेंगे। उम्मीद की जा रही है कि इसमें सबसे ज्यादा बजट किसानों के लिए दिया जाएगा। इसके अलावा युवाओं और कर्मचारियों के लिए भी कुछ जरूरी प्रावधान किए जा सकते हैं। इसके साथ ही आज तीसरा अनुपूरक बजट भी पेश किया जाना है, जो करीब चार हजार करोड़ रुपए का होगा। इससे पहले कल भोपाल में कांग्रेस और मुख्य विपक्षी दल भाजपा ने विधायक दल की बैठकों के जरिए सत्र को लेकर रणनीति तैयार की। भारतीय जनता पार्टी के प्रवक्ता जीपीएल नरसिम्हा ने कल आरोप लगाते हुए कहा कि मध्यप्रदेश की कांग्रेस सरकार पूर्ववर्ती भाजपा सरकार के विकास कार्यों को आगे नहीं बढ़ा रही है। श्री नरसिम्हा ने भोपाल में पत्रकारों से कहा कि यही नहीं, मौजूदा सरकार राज्य के लोगों को केंद्र सरकार की योजनाओं का पूरा लाभ भी नहीं मिलने दे रही है। उन्होंने कहा कि पंद्रह सालों में भाजपा ने तेजी से विकास किया था, लेकिन वर्तमान सरकार के दो महीने में ही इसकी रफ्तार धीमी हो गई। उन्होंने उदाहरण देते हुए कहा कि दो महीने पहले तक मध्यप्रदेश प्रधानमंत्री आवास योजना के काम में देश में अव्वल था, लेकिन प्रदेश सरकार इस योजना के तहत दी जाने वाली अपने हिस्से की राशि नहीं दे रही है। इसके चलते इस योजना का काम बंद पड़ा है। उन्होंने राज्य में अपराध बढ़ने का आरोप भी लगाया। इस संदर्भ में उन्होंने हाल में घटित कुछ घटनाओं का जिक्र किया। भाजपा नेता ने कहा कि कांग्रेस किसानों को भ्रमित कर रही है, उन्हें कर्ज माफी के कारण अन्य योजनाओं का लाभ भी नहीं मिल पा रहा है।
प्रदेश में युवा स्वाभिमान योजना में अब तक उनचास हजार दो सौ चौरानवे बेरोजगार युवाओं ने अपना पंजीयन करवाया है। योजना में 21 से 30 वर्ष आयु समूह के शहरी युवा पंजीयन करवा रहे हैं। योजना में दो लाख रुपए से कम वार्षिक आय वाले परिवार के शहरी युवाओं को लाभान्वित किया जाएगा। योजना के अंतर्गत नगरीय निकायों में 21 फरवरी से पंजीकृत युवाओं को 10 दिन का प्रशिक्षण और उसके बाद 90 दिन का काम दिया जाएगा। इस दौरान युवाओं को 100 दिन में तेरह हजार पांच सौ रुपये स्टाइपेंड भी मिलेगा। स्वास्थ्य मंत्री तुलसीराम सिलावट ने कहा है कि सरकारी अस्पतालों में विशेषज्ञ निजी चिकित्सकों की सेवाएँ लेने पर विचार किया जा रहा है। श्री सिलावट कल भोपाल में निजी क्षेत्र के डायग्नोस्टिक सेंटर का शुभारंभ कर रहे थे। इस दौरान स्वास्थ्य मंत्री ने बताया कि पिछले कई वर्षों में सरकारी अस्पतालों से डॉक्टर्स रिटायर हुए, लेकिन नई भर्ती नहीं हुई। इससे अस्पतालों में डॉक्टर्स की कमी की स्थिति बनी। उन्होंने कहा कि डॉक्टर्स की भर्ती की प्रक्रिया शुरू कर दी गई है। इसके साथ ही सेवानिवृत्त शासकीय चिकित्सकों और विशेषज्ञ निजी चिकित्सकों से सरकारी अस्पतालों में सुविधानुसार उनकी सेवा लेने पर विचार किया जा रहा है। उन्होंने कहा कि शासकीय और निजी क्षेत्र के अस्पतालों में आने वाले मरीजों को बेहतर उपचार के साथ अच्छा व्यवहार मिलना भी जरूरी है। ये समाचार आप आकाशवाणी भोपाल से सुन रहे हैं। हमारे समाचारों को अब आप कभी भी और कहीं भी अपनी सुविधा के अनुसार सुन सकते हैं। ये समाचार बुलेटिन यूट्यूब, ट्विटर और फेसबुक पर AIR news Bhopal page पर सुने जा सकते हैं। इसके अलावा आप हमारी website news on A I R dot N I C dot I N पर अथवा AIR न्यूज ऐप पर भी समाचार सुन सकते हैं। पुलवामा आतंकवादी हमले को लेकर सोशल मीडिया में चल रही फर्जी तस्वीरों और पोस्ट को केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल ने लोगों से साझा नहीं करने का आग्रह किया है। कल जारी एक ट्वीट में सीआरपीएफ ने कहा कि कश्मीरी छात्रों को प्रताड़ित करने की खबरें गलत हैं। ऐसा ध्यान में आया है कि कुछ उपद्रवी तत्व घृणा फैलाने के लिए फर्जी तस्वीरें सोशल मीडिया पर फैलाने का प्रयास कर रहे हैं, जिन्हें रोका जाना चाहिए। ऐसी तस्वीर और पोस्ट की सूचना web pro at the rate CRPF dot G O V dot in पर दी जा सकती है। जम्मू कश्मीर प्रशासन ने कश्मीर के मीरवाइज उमर फारूक सहित पाँच अलगाववादी नेताओं की सुरक्षा वापस ले ली है। मीरवाइज के अलावा अब्दुल गनी भट्ट, बिलाल लोम, हाशिम कुरैशी और शब्बीर शाह की सुरक्षा वापस ली गई है। पुलवामा हमले के बाद ये फैसला लिया गया है। पुलिस इस बात का भी पता लगाएगी कि ऐसे और अलगाववादी तो नहीं हैं जिन्हें सुरक्षा या सुविधाएँ मिली हुई हैं और अगर ऐसा पाया गया तो उन्हें तत्काल वापस ले लिया जाएगा। अल्पसंख्यक कल्याण मंत्री आरिफ अकील ने कल प्रभार के सीहोर जिले में ओला प्रभावित क्षेत्रों का दौरा किया। इस दौरान उन्होंने प्रभावित किसानों को आश्वासन दिया कि जल्द ही प्रक्रिया अनुसार सर्वे करवाकर उचित मुआवजा दिलवाया जाएगा। श्री आरिफ अकील ने जनपद पंचायत आष्टा में कल्याण योजनाओं की हितग्राही महिलाओं और विभिन्न योजनाओं में गरीबी रेखा से नीचे जीवन यापन करने वाले हितग्राहियों की समस्याएँ सुनी और संबंधित अधिकारियों को निराकरण करने के निर्देश दिये।
हरियाणा के हिसार में खेली जा रही नौवीं हॉकी इंडिया सीनियर महिला राष्ट्रीय हॉकी प्रतियोगिता में प्रदेश की महिला टीम ने सेमीफाइनल मुकाबले में महाराष्ट्र को दो एक से परास्त कर फाइनल में जगह बना ली है। स्वर्ण पदक के लिए फाइनल मुकाबला मध्यप्रदेश और इंडियन रेलवे के बीच खेला जाएगा। गुजरात के नडियाद में पंद्रह से अट्ठारह फरवरी तक खेले जा रहे चौसठवें राष्ट्रीय स्कूल गेम्स में मध्यप्रदेश एथलेटिक्स अकादमी के खिलाड़ी इकराम अली खान ने एक स्वर्ण पदक प्रदेश को दिलाया है। उन्होंने ये पदक अंडर नाइनटीन बालक वर्ग की डिस्कस थ्रो स्पर्धा में छप्पन दशमलव आठ सात मीटर डिस्कस थ्रो कर हासिल किया है। डिस्क थ्रो में उन्हें ये स्वर्ण पदक हासिल हुआ है। खेल संचालक डॉक्टर एस एल थाउजेंड ने इकराम अली खान के उत्कृष्ट प्रदर्शन की सराहना करते हुए उन्हें बधाई दी है। आकाशवाणी भोपाल के प्रादेशिक समाचार एकांश द्वारा अंशकालिक अनुबंध के आधार पर इंदौर, मंदसौर, रतलाम, बालाघाट, मंडला और निवाड़ी जिलों में संवाददाताओं के लिए आवेदन आमंत्रित किए गए हैं। अंशकालिक संवाददाता पीटीसी के लिए आवेदक के पास पत्रकारिता की डिग्री या डिप्लोमा और पत्रकारिता में कम से कम दो वर्ष का अनुभव होना चाहिए। इसके लिए अधिकतम आयु सीमा पैंतालीस वर्ष रखी गई है। इच्छुक अभ्यर्थी 22 फरवरी तक आवेदन कर सकते हैं। अनुबंध की नीति, आवेदन पत्र का प्रारूप, अनुबंध की अन्य नियम और शर्तें समाचार सेवा प्रभाग की वेबसाइट www.newsonair.nic.in पर उपलब्ध है। आवेदन पत्र आकाशवाणी भोपाल से भी प्राप्त किए जा सकते हैं। अब बात मौसम की। प्रदेश के मौसम में तापमान में उतार चढ़ाव का दौर जारी है। अधिकांश स्थानों पर दिन में धूप खिलने से जहाँ गर्मी का असर बढ़ने लगा है, वहीं रात को हवाएँ चलने और तापमान में कमी आने से सर्दी का एहसास बरकरार है। राजधानी भोपाल में पिछले 24 घंटे के दौरान दिन में धूप खिलने से तापमान में बढ़ोतरी हुई, वहीं शाम होते होते हल्की सर्दी भी पड़ रही है। मौसम विभाग के अनुसार तापमान में उतार चढ़ाव का दौर अभी कुछ दिनों तक चलेगा और ये बदलाव राजस्थान पर बने चक्रवात के उत्तर प्रदेश की तरफ खिसकने से हो रहा है। मौसम विभाग ने प्रदेश के कई स्थानों पर बादल छाए रहने और हवाओं का रुख बदलने से कई जगहों पर तापमान बढ़ने का अनुमान जताया है। अब कुछ समाचार संक्षेप में। पुलवामा में आतंकवादियों द्वारा देश के जवानों पर हुए हमले को लेकर प्रदेश भर में जगह जगह शहीदों को श्रद्धांजलि देने के लिए आयोजनों का दौर जारी है। कल धार के लालबाग चौराहे पर शहीदों की आत्मा की शांति के लिए महायज्ञ का आयोजन किया गया। शिवपुरी में भारतीय जनता पार्टी के नेताओं ने कल माधव चौक चौराहे पर शहीदों को श्रद्धांजलि दी। वहीं कटनी में भी भाजपा कार्यकर्ताओं ने शहीदों को पुष्पांजलि अर्पित करते हुए श्रद्धांजलि दी। इंदौर जिले में समर्थन मूल्य पर गेहूँ उपार्जन के लिए किसानों के पंजीयन की प्रक्रिया जारी है। जिले में अभी तक नौ हजार सात सौ एक किसानों ने पंजीयन करवाए हैं। और सूचना और प्रसारण मंत्रालय के इंदौर स्थित फील्ड आउटरीच ब्यूरो द्वारा आज स्वच्छता ही सेवा विषय पर विशेष प्रचार कार्यक्रम आयोजित किया गया है।
अंत में बुलेटिन के मुख्य समाचार एक बार फिर। विधानसभा का बजट सत्र आज से राज्य सरकार की लेखानुदान में सभी वर्गों को साधने की होगी कोशिश। भाजपा का आरोप, कांग्रेस सरकार के दो महीने के कार्यकाल में ही राज्य के विकास की रफ्तार धीमी हुई। सीआरपीएफ ने लोगों से पुलवामा आतंकवादी हमले को लेकर सोशल मीडिया में चल रही फर्जी तस्वीरें और पोस्ट को साझा नहीं करने का आग्रह किया। और हिसार में खेली जा रही नौवीं हॉकी इंडिया सीनियर राष्ट्रीय महिला प्रतियोगिता में प्रदेश की टीम फाइनल में पहुँची। इसके साथ ही प्रादेशिक समाचारों का ये बुलेटिन समाप्त हुआ। नमस्कार।